नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का ASL परिवार की इस लेटेस्ट क्लास में। कल की क्लास में हमने प्रश्नावली 10.5 के सारे उदाहरण कर लिए थे और 10.5 की जो प्रमेय थी हम उनको पहले ही सिद्ध कर चुके थे। आज की क्लास में हम आपकी प्रश्नावली 10.5 की कुछ क्वेश्चंस को करेंगे और ट्राई करेंगे कि क्वेश्चन नंबर एक से लेकर सात तक आज सॉल्व हो जाएँ और कल की क्लास में बाकी के क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाएँ, जिससे आपका ये वृत्त वाला चैप्टर हम ऑलमोस्ट कल तक फिनिश कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करें आज की क्लास को। ऑडियो वगैरह सब एकदम बराबर आ रहा है, कंफर्म कर दीजिए। ये है आपका क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला आपका बोलता है कि एक आकृति आपको दी हुई है, आकृति में केंद्र ओ वाले एक वृत्त पर तीन बिंदु हैं। एक वृत्त आपका है जिसका केंद्र ओ है, जिस पर तीन बिंदु हैं, ए बिंदु बी और बिंदु सी। इस प्रकार है कि बी ओ सी तीस डिग्री है। कहां पर है आपका बी ओ सी? ये वाला कोण बी ओ सी ये आपका तीस डिग्री का है। ए ओ बी, ए ओ बी आपका साठ डिग्री का है। यदि चाप ए बी सी के अतिरिक्त वृत्त पर डी एक अन्य बिंदु है, यहां पर आपका एक बिंदु डी है, तो ए डी सी का मान निकालिए। तो हमें ए डी सी का मान निकालना है, मतलब इस वाले कोण के बारे में हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। ठीक है, अब देखो कल हमने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रमेय पढ़ी थी और वो प्रमेय यह बोलती है कि यदि किसी वृत्त में किसी वृत्त का कोई चाप है, माना मैंने इसको ए और बी मान लिया, यह चाप इस वृत्त के केंद्र पर जितना कोण बनाएगा और यह चाप यह चाप इसके अलावा वृत्त के किसी बिंदु पर जो कोण बनाएगा, तो जो केंद्र पर बना बनने वाला कोण है वो अन्य बिंदु पर बनने वाले कोण का दो गुना होता है। मतलब किसी चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण उस वृत्त के शेष भाग पर किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दो गुना होता है। कल ये प्रमेय हमने पढ़ी थी। सेम इसी प्रमेय को हम अभी अप्लाई करेंगे। देखो ये चाप मैं लेता हूं, चाप एसी। चाप एसी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कितना होगा? चाप एसी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण ये कितना है आपका? 60 डिग्री प्लस 30 डिग्री मतलब 90। Angle AOB plus angle BOC मतलब आपका 60 डिग्री प्लस आपका 30 डिग्री बराबर 90 डिग्री। ये आपका एंगल आ गया है चाप एसी द्वारा जो उसने केंद्र पर अंतरित किया है। अब एक बात जल्दी से कमेंट करके मुझे यह बताओ कि इस चाप ने केंद्र पर अगर 90 डिग्री का कोण बनाया है तो यह चाप वृत्त के शेष भाग पर किसी बिंदु पर जो कोण बनाएगा वो कितना होगा? वो कोण केंद्र पर अंतरित कोण का आधा होगा। मतलब क्या लिख सकता हूं मैं? मैं लिख सकता हूं कि कोण ADC जो है आपका वो आधा होगा कोण ADC जो है आपका वो आधा होगा किसका? कोण AOC का। और ये हमारा कोण AOC का मान है। परफेक्ट, पढ़ा हुआ है हमने, कल ही पढ़ा है, परसों पढ़ा होगा सैटरडे वाली क्लास में। क्या था हमारा कि किसी चाप द्वारा केंद्र पर जो अंतरित कोण होगा वृत्त के शेष भाग पर किसी बिंदु पर अंतरित कोण उसका आधा होता है। तो चलिए वैल्यू पुट करो। AOC का मान कितना है? 90 डिग्री, वन बाई टू, और ये आपका है 90 डिग्री, तो मतलब आपका आंसर आ गया 45 डिग्री। तो ये जो आपका कोण है वो 45 डिग्री का होगा। आसान है, समझ पाए नहीं समझ पाए? समझ पाए या नहीं समझ पाए जल्दी से एक बार मुझे बता दो। मेरे हिसाब से क्वेश्चन आसान है, ज़्यादा तकलीफ आपको आई नहीं होगी। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं। किसी वृत्त की एक जीवा वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, ठीक है। जीवा द्वारा लघु चाप के किसी बिंदु पर अंतरित कोण ज्ञात कीजिए तथा दीर्घ चाप के किसी बिंदु पर अंतरित कोण ज्ञात कीजिए। देखते हैं क्वेश्चन क्या बोलता है आपका। ये हमारा एक वृत्त है, इसकी एक जीवा वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, तो इसका मैंने केंद्र मान लिया है ओ, ये हमारा केंद्र है ओ, ठीक है। क्या करें, एक हमने जीवा ली है, जीवा का नाम मैंने ए और बी कर दिया है। ए को ओ से मिलाया, ओ को बी से मिलाया। क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि जो जीवा है वो वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, मतलब जीवा हमको दिया गया है, जीवा ए बी का जो मान है वो वृत्त की त्रिज्या मतलब ओ ए और ओ बी के बराबर है। ये हमको प्रश्न में पहले से दिया हुआ है। अब आगे पढ़ते हैं।
जीवा द्वारा लघु चाप के किसी बिंदु पर अंतरित कोण ज्ञात कीजिए। लघु चाप आपका ये हो गया, इस पे मैंने माना कोई बिंदु लिया है आपका, बिंदु आपका सी लिया है। तो इस जीवा द्वारा लघु चाप पर जो बिंदु है उस पर अंतरित कोण ज्ञात करना है और दीर्घ चाप के किसी बिंदु पर अंतरित कोण भी ज्ञात कीजिए। क्या करते हैं, दीर्घ चाप पे कोई बिंदु मैंने लिया है, माना आपका बिंदु डी है, तो इस जीवा द्वारा डी पर अंतरित कोण भी मुझे बताना है और सी पर अंतरित कोण भी मुझे बताना है। ये हमारा क्वेश्चन है। अब देखो कैसे करें। एक बात को समझो कि ओ ए मेरी जीवा है और ओ बी मेरी जीवा है, ये दोनों तो बराबर होंगी ही होंगी, इसमें तो कोई संदेह है ही नहीं। और अरे जीवा क्या, सॉरी त्रिज्या है। ओ ए मेरी वृत्त की त्रिज्या है, ओ बी मेरी वृत्त की त्रिज्या है, दोनों बराबर होंगी, कोई दिक्कत नहीं है। ए बी जो जीवा है वो वृत्त की त्रिज्या के बराबर है। तो यदि मैं बात करूँ त्रिभुज ओ ओ ए बी की, यदि मैं त्रिभुज ओ ए बी में बात करूँ तो इस त्रिभुज की तीनों भुजाएँ बराबर हैं। अगर तीनों भुजाएँ बराबर हैं तो त्रिभुज आपका होगा समबाहु त्रिभुज। क्या लिख सकते हैं हम? लिख सकते हैं त्रिभुज ओ ए बी की तीनों भुजाएँ बराबर हैं, अतः यह एक समबाहु त्रिभुज है। ठीक है, यदि समबाहु त्रिभुज है तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री होता है, तो जो कोण मुझे मिला है ए ओ बी, इसका मान आ जाएगा 60 डिग्री। इसलिए मुझे क्या मिलेगा, इसलिए कोण ए ओ बी का जो मान होगा वो आपका 60 डिग्री के बराबर होगा, क्योंकि आपका त्रिभुज समबाहु है, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री होगा। अब देखो क्या समझ सकते हैं इसके बाद, मुझे कोण निकालना है आपका, एक तो ये वाला कोण, एक तो यह कोण निकालना है और एक आपका यह वाला कोण निकालना है। ठीक है, अब देखो लघु चाप ए सी बी, लघु चाप ए सी बी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण 60 डिग्री है, तो इस चाप द्वारा केंद्र के किसी अन्य बिंदु पर जो अंतरित कोण होगा वो 60 डिग्री का आधा होगा, मतलब आपका 30 के बराबर होगा। क्या लिख सकते हैं हम? लिख सकते हैं कि जो कोण है आपका ए डी बी, वो किसके बराबर होगा? एक बटे दो कोण ए ओ बी के। ठीक है, क्यों होगा? क्योंकि हमने प्रमेय पढ़ी हुई है कि चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के किसी अन्य भाग पर अंतरित कोण का दो गुना होता है। तो आप वैल्यू पुट करोगे तो एक बटे दो गुना साठ बराबर आपका आ गया तीस डिग्री। तो ये कोण तो आपका तीस डिग्री आ गया है। ठीक है, कोई तकलीफ यहाँ तक? अब क्या करें, अब मुझे एक कोण और निकालना है जिस कोण का, अब मुझे एक कोण और निकालना है जिस कोण का नाम है ए सी बी। अब ए सी बी को कैसे निकालें, इस पे दिमाग लगाओ। देखो, यदि मैं दीर्घ चाप लेता हूं, ध्यान से समझना, यदि मैं चाप लेता हूं ए डी बी, यह वाला पूरा चाप, ये इस चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कितना होगा? कोण ए ओ बी, मतलब प्रतिवर्त कोण ए ओ बी इस चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण होगा। समझो क्या बोल रहा हूं मैं, चाप ए डी बी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण क्या होगा? वो होगा आपका प्रतिवर्त कोण ए ओ बी। समझे नहीं समझे इस बात को? ये जो आपका चाप है बड़ा वाला, ये बड़ा वाला चाप जो केंद्र पर कोण अंतरित कर रहा है वो कोण ये वाला है आपका, ये प्रतिवर्त ए ओ बी। ठीक है, इसका मान कैसे निकालूंगा? इसका मान मैं इस तरह से निकाल सकता हूं कि यदि ये 60 डिग्री है तो बाकी का कोण आपका 360 में से 60 को माइनस कर दो, तो ये जो कोण आपका होगा वो होगा 300 डिग्री। कैसे? किसी बिंदु के चारों तरफ बने हुए कोणों का योग 360 डिग्री होता है। यदि यह मेरा 60 है तो जो बाकी बचा है वो 300 ही बचेगा। परफेक्ट। तो जो प्रतिवर्त कोण ए ओ बी है इसका मान कितना होगा? इसका मान आपका होगा 360 डिग्री माइनस 60 डिग्री बराबर 300 डिग्री। ठीक है, तो जो आपका दीर्घ चाप है, मतलब चाप एडीबी जो है वो केंद्र पर 300 डिग्री का कोण अंतरित करता है। ये बात हमारे समझ में अब आ चुकी है। इसका जो मान है वो है आपका 300 डिग्री। अब एक बात बताओ, यदि एक चाप वृत्त के केंद्र पर 300 डिग्री का कोण बनाता है तो वह चाप वृत्त के अन्य बिंदु पर कितने का कोण बनाएगा? 300 को आधा मतलब 150 का। ध्यान से समझो, ये जो मेरा बड़ा वाला चाप है इसने केंद्र पर कोण बनाया है 300 डिग्री का, तो इस चाप का बाहर बिंदु कौन सा होगा?
ये वाला चाप तो मैंने कंसीडर कर लिया केंद्र पर कोण बनाने में। ये वाला चाप तो मैंने कंसीडर कर लिया केंद्र पर कोण बनाने में। तो अब बाकी पोर्शन कौन सा बचा? बाकी पोर्शन बचा आपका एसीबी वाला। तो ये चाप इस एसीबी पोर्शन पे जो कोई बिंदु लेगा और वहाँ पर कोण बनाएगा, वो आपका इस 300 का आधा होगा। मतलब ये जो कोण आपका बना है, ये वाला, ये बनेगा 150 डिग्री का। समझ पाए, नहीं समझ पाए? दीर्घ चाप से कंफ्यूज मत होइएगा, दीर्घ चाप हमेशा प्रतिवर्त कोण ही बनाता है। ये इस पूरे चाप के द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण है आपका 300 बाकी बचे जो वृत्त की जगह बची है ये वाली, इस पर कोई बिंदु आप लोगे तो जो केंद्र पर कोण बना है उसका आधा कोण ही बनेगा। ठीक है? कैसे लिख सकता हूँ इसको मैं? इसको लिख सकता हूँ कोण ए सी बी का जो मान है वो होगा एक बटे दो प्रतिवर्त कोण ए ओ बी। ए ओ बी का मान 300 है तो आपका आंसर आएगा 150 डिग्री। क्वेश्चन को एक बार देख लो, मैं 10 सेकंड का पॉज लेता हूँ, कोई दिक्कत हो तो बता। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन लेते हैं। बेहद आसान क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आप कर पाओगे। क्वेश्चन के डायग्राम को देखो, आंसर निकालो और आंसर कमेंट करना स्टार्ट करो। देखो, एक आकृति आपको दी हुई है, कोण पी क्यू आर, कहाँ है पी क्यू आर सौ डिग्री है, ठीक है, जहाँ पी क्यू तथा आर केंद्र ओ वाली एक वृत्त पर स्थित बिंदु हैं, ठीक है, ये वृत्त का केंद्र है पी क्यू और आर, ऐसे लो इसको, बिंदु पी क्यू आर वृत्त पर स्थित बिंदु हैं। कोण ओ पी आर ज्ञात कीजिए, कहाँ का अलग कोण ओ पी आर, मतलब ये वाला कोण मुझे निकालना है, ये वाला, इसकी बात इस क्वेश्चन में कर रहे हैं। अब देखो कैसे करें, यदि मैं आपका चाप लेता हूँ पी आर, अगर मैं इस पी आर चाप को लेता हूँ तो इसका केंद्र पर कितना कोण अंतरित होगा, ये वाला कोण। देखो यदि मैं आपका चाप लेता हूँ पी से आर, अगर मैं इस वाले चाप को कंसीडर कर रहा हूँ इस वाले चाप को। तो ये केंद्र पर कितना कोण अंतरित करेगा? ये वाला कोण। ठीक है? और शेष भाग पे कितना कोण अंतरित करेगा? ये वाला कोण। तो जो शेष भाग पे अंत, कोण अंतरित किया है वो केंद्र पर जो कोण बनेगा उसका दो गुना होगा। तो अगर यहाँ पर 100 है तो यहाँ पर 200 आएगा। मतलब ये जो कोण है आपका ये 200 डिग्री होगा। समझ गए? ठीक है? परफेक्ट। चाप पी आर द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण। कितना होगा आपका? कोण पी ओ आर। और इसका मान किसके बराबर होगा? इस कोण का मान वृत्त के शेष भाग पर बने हुए कोण के दो गुने के बराबर होगा। मतलब दो गुना ऑफ़ कोण P Q R. Value put करो। पी ओ आर का मान निकलेगा दो गुना सौ मतलब दो सौ। ठीक, आसान है। अगर यहाँ पे सौ बनाए तो यहाँ पे 200 बनेगा। मुझे क्या करना है? मुझे तो इस त्रिभुज का कोण निकालना है। कैसे निकालूं? कैसे निकालें? देखो, यदि मैं त्रिभुज की बात करता हूँ, किसमें? त्रिभुज ओपीआर में। क्या क्या दे रखा है आपको? ओपीआर की अगर मैं बात करूँगा तो ओपी और ओआर दोनों त्रिज्याएँ हैं, दोनों बराबर होंगी। ओपी बराबर ओआर दोनों त्रिज्याएँ हैं। अगर ये बराबर हैं तो आपका समद्विबाहु त्रिभुज है। अगर समद्विबाहु त्रिभुज है तो इन भुजाओं के सामने वाले कोण बराबर होंगे, मतलब कोण OPR बराबर कोण ORP। ठीक है, ये दोनों कोण बराबर हो गए आपके। अब क्या करूँ? यदि मुझे वृत्त का यदि मुझे त्रिभुज का तीसरा कोण पता चल जाए तो मेरी जिंदगी काफी आसान होगी, मैं क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाऊँगा। अगर मुझे ये वृत्त का तीसरा कोण पता चल जाए तो मेरी जिंदगी आसान होगी, मैं क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाऊँगा। तीसरा कोण निकालना बहुत ही आसान है, 360 में से 200 को माइनस कर दो, तीसरा कोण मिल जाएगा। तथा जो आपका कोण है POR, इसका मान किसके बराबर होगा? 360 डिग्री माइनस 200 डिग्री मतलब 160 डिग्री। ठीक है, ये जो कोण आपका बना है यहाँ पर, ये वाला कोण, इस कोण का मान है 160 डिग्री के बराबर। क्लियर है? अब देखो, यदि इसी इस पूरे त्रिभुज में ये वाला कोण और ये वाला कोण तो आपस में बराबर है, इसका मान मैंने मान लिया है x माना।
इसका मान मैंने x मान लिया है तो इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होगा? 180 डिग्री होगा। लगा दो फॉर्मूला। मतलब कोण ओ पी आर प्लस कोण ओ आर पी प्लस कोण पी ओ आर बराबर 180 degree. O P R x है ओ आर पी एक्स है तो मतलब आपका x plus x ये आपका 160 है, इसका मान 180 डिग्री के बराबर आ गया। अगर सॉल्व करोगे तो 2x का मान आपका 20 डिग्री के बराबर आ गया तो x का मान आपका 10 डिग्री के बराबर आ गया। मेरे से क्या पूछा गया है? मेरे से कौन OPR पूछा है OPR पूछा है OPR x के बराबर है, x का मान 10 है, अतः कोण OPR का मान 10 डिग्री के बराबर होगा। क्लियर? समझ गए? आसान है वैसे, लिखने में आपको ज़्यादा तकलीफ़ आएगी क्वेश्चन के कोण को निकालने में तो आपको मुश्किल से 15 सेकंड लगेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखो एक बार। क्वेश्चन नंबर चार बोलता है, एक आकृति दी हुई है जिसमें कोण ए बी सी सिक्सटी नाइन है। कहाँ पर है A B C? A B C ये 69 है और ए सी बी ये आपका 31 है। तो कोण बी डी सी ये वाला कोण निकालना है आपको, ये वाला कोण निकालना है। तो कैसे निकालें, कैसे इस कोण को हम निकाल सकते हैं? देखो ये आपका जो, अगर मैं वृत्तखंड इसकी बात करूँ, इस वाले वृत्तखंड की, तो इस वृत्तखंड द्वारा बनाए हुए कोण के मान समान होंगे। अतः जो कोण आपका बी ए सी है वही आपका कोण बी डी सी होगा। क्या मिल गए? हमें मिल गया है कि कोण बी ए सी का जो मान है वही आपका बी डी सी के बराबर होगा। क्यों होगा? एक वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। पर इससे मुझे क्या मिला? इससे मुझे क्या मिला हम ये देखेंगे। ये वाला कोण मुझे निकालना है। अब हमारे पास ये आ गया कि ये कोण निकालूं चाहे ये कोण निकालूं, दोनों बात बराबर होगी। चाहे मैं ये निकालूं चाहे मैं ये निकालूं, दोनों बराबर होंगी। दोनों में से जिसे आप आसानी से निकाल सकते हो उसकी तरफ एक बार जाके क्वेश्चन पे अटैक करो। देखो यदि मैं त्रिभुज की बात करता हूं, त्रिभुज एबीसी में, त्रिभुज एबीसी में क्या क्या दे रखा है आपको? त्रिभुज एबीसी में आपको दो कोण दे रखे हैं। कोण ए बी सी बराबर 69 डिग्री और कोण ए सी बी बराबर 31 डिग्री। इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा। दो कोण मुझे दे रखे हैं, तीसरा मैं निकाल सकता हूँ। मतलब कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर आपका 180 डिग्री होगा। पूरा भी लिख लो, पूरा ही लिख लो, चलो आधे कोण से क्या कंफ्यूजन हो सकता है। तो कोण बी ए सी प्लस कोण ए सी बी प्लस कोण सी बी ए का मान आपका 180 डिग्री के बराबर होगा। वैल्यूज पुट करो, बी ए सी तो मुझे निकालना है ही सही। ए सी बी कहाँ पर है? ए सी बी का मान 31 डिग्री है, दूसरे का मान 69 डिग्री है, ये आपका 180 के बराबर है। उनहत्तर और 31 कितना होगा? 70 और 30 100, मतलब कोण बी ए सी का जो मान होगा वो 180 डिग्री माइनस 100 डिग्री मतलब 80 डिग्री के बराबर होगा। ठीक है, ये वाला कोण मुझे 80 डिग्री मिल गया है। तो जितना कोण ये है वही क्या कहते हैं दूसरा वाला कोण है, जितना कोण आपका बी ए सी है उतना ही आपका बी डी सी है। तो बी डी सी निकालना भी आसान है। कोण बी डी सी का मान किसके बराबर है? कोण बी डी सी का मान बी ए सी के बराबर है और इसका मान 80 डिग्री है। तो ये मेरा आंसर निकल गया। ठीक है, आसान है, सिंपल सी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी हमें याद है, क्वेश्चन बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए। क्वेश्चन नंबर पांच क्या बोलता है? आकृति में एक वृत्त पर ए बी सी डी चार बिंदु हैं, ठीक है, ए है, बी है, सी है, डी है। ए सी और बी डी मतलब ए को सी से मिलाया, बी को डी से मिलाया, बिंदु ई पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि बी ई सी कहां पर है? बी ई सी आपका 130 है, ई सी डी, ई सी डी आपका 20 डिग्री है, तो बी ए सी का मान निकालिए। तो क्या बोला गया है आपसे? आपको मान निकालना है बी ए सी का, हमको इस कोण का मान निकालना है, ठीक है। पर एक बात हमें पता है कि अगर मैं इस वाले वृत्तखंड की बात करूं तो इस वृत्तखंड द्वारा जो कोण बनेंगे वो बराबर होंगे। मतलब कोण ए निकालूं चाहे कोण डी निकालूं, बात एक ही है, दोनों कोण आपके बराबर होंगे। क्या मिल गया आपको? आपको मिल गया कोण बी ए सी बराबर कोण बी डी सी, ये दोनों बराबर हैं। इस पे आप लिख लीजिएगा कि एक ही वृत्तखंड, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, ठीक है।
अब देखिए इससे क्या निकला मुझे, अब मैं डी का मान कैसे निकाल सकता हूं? अगर मैं त्रिभुज ये लेता हूं तो मेरे पास ना ये वाला कोण है ना ये वाला कोण है, मेरा काम नहीं बनेगा। यदि मैं त्रिभुज डी ई सी लेता हूं तो एक कोण मेरे को 20 दे रखा है, दूसरा कोण मैं निकाल सकता हूं, 130 में से 180 में से माइनस कर दूंगा और डी का मान मुझे निकल जाएगा। मतलब क्या हुआ, हम लेते हैं त्रिभुज सी ई डी में, सी ई डी में क्या है, ये कोण आपका 20 है, ये कोण आपका 50 आ जाएगा। क्यों आएगा, 180 में से आप 130 को माइनस कर दो, तो इसमें क्या क्या दे रखा है आपको, आपको दे रखा है कि कोण डी सी ई का मान तो है आपके पास 20 डिग्री और कोण सी ई डी का मान कितना है, सी ई डी का मान है आपका 180 डिग्री माइनस 130 डिग्री मतलब 50 डिग्री। तीसरा कोण मुझे निकालना है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, इस प्रॉपर्टी को आप अप्लाई करो और तीसरा कोण निकाल लो। तो जो आपका कोण होगा ई डी सी, इसका मान कितना होगा, 180 में से बाकी दो को माइनस कर दो, कोण डी ई सी माइनस कोण ई सी डी मतलब 180 डिग्री माइनस 50 डिग्री माइनस आपका 20 डिग्री बराबर 110 डिग्री। तो ये जो कोण आपका 110 निकल गया है, ये कोण इसके बराबर है, तो समीकरण नंबर एक से मैं बोल सकता हूं क्या कि जो कोण है आपका बी ए सी उसका मान भी 110 डिग्री के बराबर ही होगा। सिंपल है, कोई तकलीफ यहां तक, कोई दिक्कत हो तो कमेंट कर दीजिए, कोई तकलीफ यहां तक समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स एक बार देखो। यह बोलता है एबीसीडी एक चक्रीय चतुर्भुज है। कल ही हमने पढ़ा था कि चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है, ऐसा चतुर्भुज जिसके कि चारों के चारों शीर्ष एक वृत्त के ऊपर स्थित हो, तब उस चतुर्भुज को हम चक्रीय चतुर्भुज बोलते हैं। दो इसकी बह, आ, क्या कहते हैं बेहतरीन प्रॉपर्टी है कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के प्रत्येक युग्म के जो कोण है उनका योग 180 डिग्री होता है। उसके आमने सामने के कोणों को आप जोड़ोगे तो आपको 180 डिग्री मान मिलेगा। एबीसीडी चक्रीय चतुर्भुज है जिसके विकर्ण एक बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक है। ये कोण आपको दे रखे हैं, तो पहले डायग्राम बनाओ, पहले डायग्राम बनाओ तभी क्वेश्चन समझ में आएगा। माना मैंने ये आपका बिंदु ए है, ये बी है, ए बी सी डी, मिला दो इनको, ए को बी से मिलाया, बी को सी से मिलाया, सी को डी से मिलाया और ए को डी से मिलाया। ठीक है, अब क्या बोलता है, जिसके विकर्ण एक बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करते हैं। विकर्ण भी बना लो इसके, ए को सी से मिला दो, बी को डी से मिला दो, ये विकर्ण इसके बिंदु ई पर जाकर प्रतिच्छेद करते हैं। और यदि बी डी सी, बी हाँ अच्छा डी बी सी, ये वाला डी बी सी आपका सत्तर है और बी ए सी कहाँ पर है, बी ए सी ये वाला कोण आपका तीस डिग्री है, तो बी सी डी का मान हमको निकालना है, बी बी सी डी ये वाला कोण हमको निकालना है पूरा के पूरा ही। ठीक है, का मान ज्ञात कीजिए और उसके बाद अगर आपको ए बी का मान बी सी के बराबर है तो एक कोण और निकालना है। ठीक है, बताइए कैसे निकालें। हमको ये कोण तीस दे रखा है, ये कोण सत्तर दे रखा है, हमको इस पूरे कोण का मान निकालना है, इस वाले पूरे का। ये है हमारा पर्पज। देखो, अगर मैं बात करता हूं वृत्तखंड इस वाले की, तो ये वृत्तखंड जो भी कोण बनाएगा वो कोण समान होगा। तो इसने एक कोण यहां पर बनाया है, ये तीस डिग्री है, दूसरा कोण यहां बनाया है वो भी तीस डिग्री होगा। क्या मिला मेरे को, इसका मान अब आपको मिल जाएगा तीस। कैसे, कि जो कोण है आपका बी ए सी, इसका मान बराबर है बी डी सी के, अतः जो कोण बी डी सी है आपका उसका मान आपको मिल गया है तीस डिग्री। अब क्या करें, अब यदि मैं त्रिभुज आपका बी सी डी वाला त्रिभुज लेता हूं तो मेरे को दो कोण पता है, तीसरा कोण मैं निकाल सकता हूं। क्या करूं, अब त्रिभुज बी सी डी में क्या कर सकते हैं, एक कोण सत्तर है, दूसरा कोण तीस है, तीसरा कोण मैं निकाल सकता हूं। कोण बी सी डी का जो मान होगा वो 180 डिग्री में से माइनस कर दो आपका कोण सी बी डी माइनस कोण B D C. Values put करो, 180 डिग्री माइनस सी बी डी आपका 70 माइनस 30, मतलब आपका आ गया 180 माइनस 100 बराबर 80 डिग्री। ठीक है, तो ये जो पूरा कोण है आपका ये 80 डिग्री का है, ये पहला वाला पोर्शन आपका सिद्ध हो गया, सॉल्व हो गया, सॉरी।
ये आपका पहला वाला आंसर आ गया। आगे क्या पूछा है? पुनः यदि ए बी बराबर बी सी है मतलब ए बी और बी सी आपस में बराबर हैं, ये ए बी वाला पोर्शन और बी सी वाला पोर्शन आपस में बराबर हैं तो ई सी डी का मान निकालो। तो ई ई सी डी का मान निकालो। ये वाला कोण हमको निकालना है, ये वाला। कैसे निकालें? आसान है, पूरा कोण मुझे पता है 80 डिग्री है, पूरा कोण मुझे पता है 80 डिग्री है। अगर 80 डिग्री में से मैं इस वाले कोण को माइनस कर दूँ, मतलब देखो क्या करना है मुझे, अगर मुझे निकालना है कोण ECD, तो कोण ECD का मान कितना होगा? ECD का मान होगा 80 डिग्री माइनस कोण ECB। समझ गए? अगर पूरा कोण मुझे 80 डिग्री दे रखा है, अगर उन दोनों में से एक कोण का मान निकालना है तो दूसरे कोण को उसमें से माइनस कर दो। ये पूरा 80 है, इस कोण का मान निकालना है, इस वाले को आप इसमें से, मतलब सॉरी, ऊपर वाले का मान निकालना है, नीचे वाले को माइनस कर दो। अब झगड़ा आता है कि नीचे वाले का मान भी मुझे नहीं पता, उसका मान मैं कहाँ से लेके आऊं, उसके लिए भी कुछ दिमाग लगाते हैं। इस कोण का मान मुझे निकालना है, मुझे दे रखा है ए बी का मान बी सी के बराबर है। यदि ए बी का मान बी सी के बराबर है तो समद्विबाहु त्रिभुज है, इन भुजाओं के सामने वाले कोण भी बराबर होंगे। तो अगर यह वाला 30 है तो यहां पर भी आपका 30 होगा। समझ गए? क्योंकि ए बी का मान बी सी के बराबर है, अतः क्या मिलेगा आपको? आपको मिलेगा कि कोण बी ए सी बराबर कोण बी सी ए बराबर 30 डिग्री। ठीक है, कोण बी ए सी बराबर बी सी ए, और बी सी ए को ही हम बी सी ई लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत है नहीं, आपकी एक ही बात है। तो बी सी ए का मान आपको 30 मिल गया है, तो बी सी ई का मान भी सेम होगा, इसलिए कोण बी सी ई का मान भी आपके पास 30 डिग्री आएगा। वैल्यू उठाकर यहाँ पे रख दो, तो कोण जो आपका ई डी, ये क्या था, ई डी, कहाँ से लिखा है मैंने, ई सी डी निकालना है ना मुझे, तो ई सी डी निकालना है, बराबर 80 डिग्री माइनस 30 डिग्री मतलब 50 आपका आ जाएगा। इसको करेक्ट कर लो एक बार।
ठीक है? तो क्या किया आपने? पहले प्रॉपर्टी लगाई कि एक ही वृत्तखंड के दोनों कोण बराबर होंगे तो जितना यह वाला कोण है उतना ही ये वाला कोण आ जाएगा। ये दोनों कोण बराबर हो गए, इस त्रिभुज में एक कोण, दो कोण मुझे पता है, तीसरा कोण 180 में से दोनों को माइनस कर दो। तीस सत्तर और तीस आपका सौ हो गया 180 में से 100 को माइनस किया, आपको 80 मिल गया, ये पूरा कोण आपका 80 आ गया। अब क्या करना है, इस पूरे कोण में से मुझे ECD का मान निकालना है ऊपर वाला, नीचे वाला कोण मुझे फिर माइनस करना पड़ेगा। इस त्रिभुज की दोनों भुजाएँ बराबर हैं तो जो कोण यहाँ पर होगा उतना ही कोण यहाँ पर होगा। यह तीस है, इधर वाला भी तीस हो जाएगा। अस्सी में से तीस को माइनस कर दो, पचास आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? क्वेश्चन नंबर सात की तरफ़ बढ़ते हैं। ये हमारा आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन होगा। एक से सात हमें आज सॉल्व करने थे और आठ से बारह हम कल की क्लास में सॉल्व करेंगे। कल आपका वृत्त वाला चैप्टर मेरे हिसाब से कंप्लीट हो जाना चाहिए। देखिए, यदि एक चक्रीय चतुर्भुज के विकर्ण उसके शीर्षों से जाने वाले वृत्त के व्यास हों तो सिद्ध कीजिए वह आयत होगा। कुछ ऐसा आपसे बोला गया है कि ये आपका एक चक्रीय चतुर्भुज है। ये आपका एक वृत्त मान लेते हैं, इसके अंदर आपका एक चतुर्भुज बना हुआ है, कुछ ऐसे। इसका नामकरण कर दो आप, ए, बी, सी और डी। ठीक है, हमने इसका नामकरण ए, बी, सी, डी कर दिया है। ठीक है, अब क्या करें? यदि एक चक्रीय चतुर्भुज के विकर्ण उसके शीर्षों से जाने वाले वृत्त के व्यास हों, विकर्ण भी बनाओ। अगर मैं विकर्ण की बात करूँगा तो विकर्ण भी बना दो। अब यह बोलता है कि इस चक्रीय चतुर्भुज के जो विकर्ण है ना, वो इस वृत्त के व्यास हैं। मतलब आपका जो बीडी है वो भी व्यास है और एसी है वो भी व्यास है। हमें सिद्ध करना है कि एबीसीडी अब जो एक चक्रीय चतुर्भुज था उसको आयत होना ही पड़ेगा, ये हमें सिद्ध करना है। अब देखो, अर्धवृत्त की हमें बड़ी ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी पता है। वो प्रॉपर्टी आपकी बोलती है कि अर्धवृत्त में बना हुआ प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। मतलब मैं किसी भी वृत्त के व्यास को पकड़ लूँ और व्यास को पकड़ के मैं अर्धवृत्त के ऊपर जाके किसी बिंदु से मिला दूँ तो जो कोण बनेगा वो 90 डिग्री बनेगा। तो समझो, यदि आपका एसी व्यास है, यदि आपका एसी व्यास है तो ये कोण भी 90 डिग्री का बनेगा। क्या होगा? ये वाला पूरा कोण भी 90 डिग्री का बनेगा और इधर वाला पूरा कोण भी 90 डिग्री का बनेगा। मतलब क्या हुआ? यदि एसी व्यास है तब क्या मिलेगा? एसी व्यास है तो अर्धवृत्त का प्रत्येक कोण 90 डिग्री होगा। मतलब कोण ए डी सी बराबर 90 डिग्री और कोण ए बी सी बराबर भी 90 डिग्री होगा। क्यों? इसलिए होगा क्योंकि अर्धवृत्त जो है का प्रत्येक कोण समकोण होता है। कोई तकलीफ़ नहीं यहाँ तक। जैसे आपका एसी व्यास था, ऐसे ही आपका बीडी भी व्यास है। इसी प्रकार बीडी भी वृत्त का व्यास है। अगर ये वृत्त का व्यास है तो इससे जो अर्धवृत्त बनेंगे, उनके अंदर जो कोण बने होंगे, वो भी समकोण होंगे। तो बीडी के साथ कौन से कोण बने हैं? एक तो ये वाला कोण तो ये भी समकोण हो गया और एक ये वाला कोण, ये भी समकोण हो गया। मतलब जो कोण है आपका बी ए डी इसका मान भी 90 डिग्री है और जो कोण है आपका बी सी डी इसका मान भी 90 डिग्री है। ठीक है? तो इस चक्रीय चतुर्भुज जो ए बी सी डी था, इसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री है। तो मैं बोल सकता हूँ कि एक आयत होगा। डायरेक्टली तो मैं नहीं बोल सकता, पर थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाओगे समझो। आयत क्या होता है? ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसका एक कोण 90 डिग्री है, वो आयत कहलाता है। अब देखो, यदि ये दोनों कोण 90 डिग्री हैं तो एडी और बीसी परस्पर समांतर होगी, और यदि ये दोनों कोण 90 डिग्री हैं तो एबी और सीडी परस्पर समांतर होगी। अब दो आमने सामने की भुजाएँ समांतर हैं तो एबीसीडी आपका समांतर चतुर्भुज बन गया, और समांतर चतुर्भुज के चारों कोण ही 90 डिग्री हैं तो वो आयत भी बन गया। सीधा भी लिख दो, पर सीधा लिखने से थोड़ा सा बेटर है कि पहले इसको समांतर चतुर्भुज बनाओ और फिर इसको आयत बनाओ, तब जाके ज़्यादा मज़ा आएगा। अदरवाइज़ आप सीधा भी लिख दोगे कि चतुर्भुज के चारों कोण 90 डिग्री अतः वह एक आयत होगा, तब भी बात आपकी सही है। ठीक है? अतः ए बी सी डी एक आयत है। क्लियर? जिस मेथड से आप आयत बनाना चाहो उससे आप बना लीजिएगा। चारों कोण को 90 बोल के भी आयत बोल दोगे तब भी बात ठीक है, पर उससे ज़्यादा सुंदर है कि आप पहले समांतर चतुर्भुज प्रूव करो, फिर एक कोण को 90 लो और फिर इसको आयत बनाओ। मर्ज़ी आपके जैसे चाहो कर सकते हो। तो आपके एक से लेके सात तक के क्वेश्चन अब सॉल्व हो गए हैं। कल की क्लास में हम आठ से लेके बारह तक के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और होपफुली जो आपका ये वृत्त वाला चैप्टर है वो कल आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके बाद जो आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व है, रचनाओं वाला पोर्शन हम बीच में छोड़ेंगे, उसको हम एंड में जाके वापस कवर करेंगे। चैप्टर नंबर बारह है हीरोन सूत्र, किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का जो हीरोन सूत्र है, उसको हम पहले पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन पढ़ेंगे, और उसके बाद आपका सांख्यिकी वाला पोर्शन, प्रायिकता वाला पोर्शन और फिर रचना वाले चैप्टर को फिर से लेंगे। ठीक है? तो फिर आज की क्लास को हम यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं कल शाम को तीन बजे।